नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel मीक हरिओम में। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। इससे दोस्तों क्या होगा, जब भी हम अपने चैनल पर कोई नया वीडियो डालेंगे तो वो वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपने रामानंद सागर जी की रामायण तो ज़रूर देखी होगी। क्या आप जानते हैं जिन्होंने विभीषण का किरदार निभाया था उनका क्या नाम है? अगर आपको नहीं है पता तो आप लोग हमारे इस वीडियो में बने रहिए। हम बता दें दोस्तों आपको, जिन्होंने रामायण में विभीषण का किरदार निभाया था उनका नाम है मुकेश रावल। जी हाँ दोस्तों, मुकेश रावल। तो आज हम आपको इस वीडियो में मुकेश रावल जी का जीवन परिचय सुनाएंगे, यानी उनकी बायोग्राफी आपको बताएंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। तो चलिए दोस्तों, अब हम ज़्यादा देर ना करते हुए हम आपको सुना रहे हैं Ramayan Ke Vibhishan यानी मुकेश रावल जी का जीवन परिचय विस्तार पूर्वक। दोस्तों जब भी आप अपने मन में सोचते होंगे, कल्पना करते होंगे कि कैसे होंगे विभीषण, तो सबसे पहले आपके मन में चेहरा आता होगा मुकेश रावल जी का। इन्होंने इस किरदार को ऐसे निभाया, लगता था कि यही है असली विभीषण। दोस्तों आज भले ही आप इनको इनके नाम से भूल गए हैं, लेकिन आपको ये विभीषण के रूप में कभी नहीं भूलेंगे। दोस्तों मुकेश रावल जी का जन्म सन 1950 में महाराष्ट्र मुंबई में हुआ था। इनके पिताजी का नाम श्री रवि शंकर रावल था, जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा के कर्मचारी थे। मुकेश रावल जी अपने पिताजी के तीन संतानों में सबसे बड़े थे। इनके दो भाइयों के नाम हैं देवेश और चंद्रेश। इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई जी एच हाई स्कूल बोरीवली से पूरी की। इन्होंने आगे की पढ़ाई उदार कॉलेज मटुंगा से की।
दोस्तों, वो दौर था उन्नीस सौ अड़सठ का और इसी साल इन्होंने उदार कॉलेज के ड्रामा कंपटीशन में हिस्सा लिया। ड्रामा का नाम था आनु नामते नाटक। इसी ड्रामा से इनकी दिलचस्पी अभिनय में बढ़ने लगी और इसके बाद दोस्तों इन्होंने इंटर कॉलेज के हर ड्रामा कंपटीशन में हिस्सा लेने लगे। ये इनके अभिनय का ही कमाल था कि उस साल इन्हें हर ड्रामा कंपटीशन में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। ये सिलसिला दोस्तों यही नहीं रुका, बल्कि हर साल कॉलेज में होने वाले ड्रामा कंपटीशन में इन्हें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिलता रहा। ड्रामा से ही तो घर का खर्च चलने वाला नहीं था, जीविकोपार्जन के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ता। सो दोस्तों इन्होंने अपने पिताजी के कहने पर बैंक ऑफ बड़ौदा में नौकरी कर ली। और दोस्तों वो साल था उन्नीस सौ इकहत्तर का। नौकरी दोस्तों चल रही थी इनकी, पर इन्होंने ड्रामा नहीं छोड़ा। नौकरी के बाद जो समय इनको मिलता ये उसे थिएटर में दिया करते थे। इसी बीच इन पर नज़र पड़ी कांति मड़िया जी की, जो कि दोस्तों गुजराती थिएटर के एक मशहूर डायरेक्टर थे। इन्होंने अपने एक गुजराती नाटक में मुकेश रावल जी को मेन हीरो के रूप में चुना, जिसमें इनकी अपोजिट थी गुजराती सिनेमा की जानी मानी अभिनेत्री सुजाता मेहता। इसके बाद इनके अभिनय का सफ़र बड़ी मजबूती से आगे बढ़ता चला गया। इसी बीच जब गुजराती फिल्मों का दौर दोस्तों शुरू हुआ तो मुकेश जी गुजराती फिल्म निर्माताओं की पसंद बनकर उभरे। इन्होंने कई गुजराती फिल्मों में काम किया, पर दोस्तों थिएटर का साथ इन्होंने नहीं छोड़ा। फिल्में और थिएटर साथ साथ चलते रहे। आइए अब आपको बताते हैं वो किस्सा जिसने इनके अभिनय के करियर को यादगार बना दिया। दोस्तों बात है उन्नीस सौ छियासी की, जब रामानंद सागर अपने नए धारावाहिक रामायण के लिए कलाकारों की तलाश में थे और इसी सिलसिले में वो इंडियन नेशनल थिएटर पहुंचे और वहां वे मुकेश जी के अभिनय से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने रामायण में काम करने का ऑफर दे दिया। मुकेश जी को देखकर रामानंद सागर जी ने पहले ही ये मन बना लिया था कि मुकेश जी को रामायण में वो विभीषण का किरदार देंगे। फिर भी उन्होंने मुकेश जी की इच्छा जाननी चाहिए।
वो बोले, कौन सा किरदार करोगे मुकेश जी? तो मुकेश जी ने कहा, इंद्रजीत का। क्योंकि दोस्तों मुकेश जी को लगता था कि ये किरदार ज़्यादा पावरफुल है। रामानंद सागर जी ने इनके दोस्तों दो स्क्रीन टेस्ट लिए, जिसमें एक इंद्रजीत का और दूसरा विभीषण का, जिसमें दोस्तों सबसे अच्छा परिणाम विभीषण वाले किरदार का आया। और अंत में ये निर्णय लिया गया कि अगर कोई विभीषण का किरदार निभाएगा तो वो है मुकेश रावल जी। रामानंद सागर जी की दूरदर्शिता बिल्कुल सटीक बैठी। विभीषण के किरदार ने दोस्तों मुकेश रावल को रातों रात स्टार बना दिया। रामायण के बाद इन्होंने कई सारे टीवी धारावाहिकों में काम किया, साथ ही साथ बॉलीवुड फिल्मों के दरवाजे इनके लिए खुल गए। तिरंगा, कोहराम, जिद, औजार आदि कई बॉलीवुड फिल्मों में इन्होंने अपनी बेहतरीन अदायगी से लोगों का दिल जीता। सब कुछ दोस्तों अच्छा चल रहा था। मुकेश जी की पत्नी सरला से इनके तीन संतानें हुई, दो बेटियां और एक बेटा। दोस्तों सन 2000 की बात है, इसी बीच कुछ ऐसा वाकया हुआ जिसने मुकेश जी को अंदर से तोड़ कर रख दिया। उनका बेटा दिज, जो कि मात्र 18 साल का था, कॉलेज से घर लौटते समय ट्रेन से गिरकर उसकी मौत हो गई। एक बाप का अपने जवान बेटे का कंधा देने का दुख क्या होता है, ये आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। सन 2001 में इन्होंने दोस्तों अपनी बैंक वाली नौकरी से भी इस्तीफा दे दिया। समय दोस्तों बीतता गया और मुकेश जी भी अपने इस दुख को धीरे-धीरे भूलने लगे। ये इनकी जिंदा दिली ही थी कि इन्होंने अभिनय का शौक नहीं छोड़ा। थिएटर, गुजराती सिनेमा, हिंदी फिल्मों और धारावाहिकों से इनके अभिनय का सफ़र चलता रहा। फिर दोस्तों 2016 में कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरे हिंदुस्तानियों के दिलों को झकझोर के रख दिया। 16 नवंबर को सुबह साढ़े नौ बजे इनकी death body Gandhiwali railway station के पास मिली। जिसने भी दोस्तों ये खबर सुनी वह दंग रह गया। दरअसल मुकेश जी एक गुजराती फिल्म की डबिंग करने घर से दोस्तों निकले थे।
जल्दबाजी में रेलवे लाइन पार करते समय एक ट्रेन की चपेट में आ गए, जिससे इनकी तुरंत वहीं पर मौत हो गई। दोस्तों, सोशल मीडिया में ऐसी भी अफवाहें उड़ी कि इन्होंने आत्महत्या कर ली है, लेकिन आपको इस वीडियो को देखने के बाद मालूम चल ही गया होगा कि ऐसा जिंदा दिल इंसान कभी भी आत्महत्या नहीं कर सकता। दोस्तों, आज हमारे बीच मुकेश रावल जी भले ही नहीं हैं, लेकिन वो विभीषण के रूप में हमेशा हमारे दिलों में राज करेंगे। तो दोस्तों, यहीं से मुकेश रावल जी का जीवन परिचय समाप्त हो जाता है। हमें आशा है कि आपको इनका जीवन परिचय बहुत अच्छा लगा होगा। अब अपने दोस्त हरिओम यादव को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।